तोपिक शुरू कर रहा है अपन इलेक्ट्रस्टेटिक्स इलेक्ट्रस्टेटिक्स मेंस इस्थिर विद्धुत की क्या पढ़ रहा है आज इस्थिर विद्धुत की आपको एक ब्रीफ इस्ट्री में आपसे पूस्ता भी रहूंगा और आपको बताता भी रहूंगा कम से कम समय में आपको आंसर देने हैं क्या पढ़ रहे हैं इलेक्रोस्टेटिक्स एलेक्रोस्टेटिक्स या आप इसको बोल सकते हो इस्थिर वैद्युत्की इस्थिर वैद्युत्की इस्थिर वैद्युत्की इलेक्रोस्टेटिक्स मेंस इसमें क्या पढ़ेंगे इस्थिर आवेस का अगर्ण कि इस्टेशनेरी चार्फ इस्तिरावेश का अध्यन किया जाता है और यह जो सुरुवात हुई थी इसकी सुरुवात किस ने की थी सबसे पहले एक इंडियन पिलोश्वर्थ ते थैल्स और थैल्स ने जो बात की वो किसकी की थी अंबर की क्या बताया था इसने एक अंबर नाम का एक ऐसा पदार्त है जिसको अन्य पदार्तों से रव किया जाता है अपस में रगड़ा जाता है तो उनमें इलेक्रिसिटी की प्रोपर्टी डॉलप होती है यह अलके पदार्तों को अपनी और आकरस्थ करने का गोण उत्प लग और गने से ऐसा क्या हो रहा है कि जिसससे हो रही तो जो अंबर सबस्टांस इसके बेश पर जो अंबर का नाम क्याकई आधार जो ग्रीक बासा में नाम ता इसका क्या था कि इलेक्टरम नाम सा और इस इलेक्टरम नाम के आधार पर इस ब्रांच को क्या नाम दिया छिए हैं इसका स्टार्टिंग हुई थी अमबर पदाथ से इसका ग्रीक वर्ड क्या है एलेक्टरम है और इसको डिवाइड करना है अपना में और जैसा आपको इलेक्टर स्टेटिक्स बॉर्ड का भी टूपिक जरी दो चाहले जाएगा नीट में भी पूचा जाएगा एम्स में भी पूचा जाएगा तो हमें किस जंक से इसको पढ़ें सारी चीजिए कवर हो एसा confusion की हम बोड का अलग पढ़ रहे हैं नीट का अलग पढ़ रहा हैं इसका कहीं न कहीं गिल्बर्ट ने विलियम गिल्बर्ट ने इस ब्रांच को क्या नाम दिया कि एक्चुल में उसने बहुत सारे एक्स्पेरिमेंट कि और उसने बताया कि अंबर इकलोता ऐसा पदार्त नहीं है जिसमें घर संबमें या क्या है तो क्या लग अलग पदार्तों को जब आपस में रग्राना लता है और इसे क्या कहेंगे अल्टी सिटी अलीड संबी तकी का लिक्ष कए इसको कहेंगे लियम गिल्बर्ट आप और फिर जब इसने कुछ एक्जाम पास दिये कि वैने glass road rough with silk then glass road becomes positive and silk becomes negative कांच की चड़ को जब silk से रगरते हैं तो कांच की चड़ धनावेशित हो जाती है और silk कैसी हो जाती है रिनावेशित हो जाती है तो इसका region देखा गया कि ऐसा क्या region है कि कांच की चड़ पर धनावेश आ रहा है और इस पर रिनावेश आ रहा है या सोट में हम प्रसन पर जाएं तो प्रसन यह है कि गर्षन विद्दुत्की का कारण क्या है क्या कारण होगा आवेशों का आदान परदान इलेक्ट्रों का इस्थानांतर जो आवेश वर्ड है यह किस से कनेक्ट है इलेक्ट्रों से तो इट मिंस ग्लास रोड को और सिल्क को आपस में रगड रहे हैं तो दोनों की प्रकरती कैसी है विप्रीत है कांच की चड़ में इलेक्ट्रों त्यागने की प्रवर्ती है जब इलेक्ट्रोन का आदान प्रदान इलेक्ट्रोन यहां से निकलेगा यहां पर एक लेक्ट्रोन के बराबर पोजिटिव चार जाएगा यह इलेक्ट्रोन के बराबर नेगेटिव चार जाएगा दो इलेक्ट्रोन निकलेंगे तो बराबर पोजिटिव चार जाएगे दो नेग क्षेदा जाता है तो उनमें इलेक्ट्रोन का आदान परदान होता जिसके अर्ण ये आवेसित cube और आवेस्छा के की सब्सक्राइब ऑब doppie लिए में कॉश्ट को अपनी और आककर सेद करने का गुण होजाता है इसे क्या कहते हैं सबускर के त्रिव को विलियम गिल्बर्ग और गर्सन विदुद का कारण क्या है इलेक्ट्रोन का आधान परदान यह पहला कॉश्चन था अब जैसे इसने यह बहुत सारे इसके अलावा बताया कि कंगे को सुखे बालों के साथ रगड़ा जाता है तो कंगा रिनावे सी तो जाता है सुखे बाल दो खेंगरी वन गई आवेस की एक प्रकार के घर्टार थे जिरुपर पोजिटिव चाप्क में था यही डास जैसे पदार एंको नाम दिया गया विट्रियस काच जैसे पदार काच सम्पदार और जो रेजिन जैसे पदार थे उनको का रेजिनियस रेजिन जैसे पदार बाद में जो प्लस और माइनस पड़ते हैं यह वान किसने बता है सबसे पहले यह की वर्ड यूज किया वह किसने यूज किया साइंटिस्ट का नाम है बैंजामिन इस इसने हमें क्या बताया आवेस दो प्रकार के होते हैं और इन आबार की तिर दो क्या बता इसने और घेनावेस और अफिना दनावेस और डिनावेस कंसैप्ट्ट्टल नाम नहीं यह नाम पूरी ईसे बेन्जामिन प्रेंक्लिन ने सजस्ट कर दिया कि जो दो कैटेगरी बना रहे हो उनमें एक कैटेगरी जो इलेक्ट्रों त्यागने वाली कैटेगरी वह पॉजिटिव चार्ज कहलेंगे और जो सबस्क्राइब करने वाली तो इस ने कि विधु तरह के आवेस होते हैं त आवस क्या है तो हम आधे की बात करता है तो तो समझ थे अश्य है कि फ्लस और माइनस करता हो या फिर मैगनेटिक विडे करता हो लेकिन actual में यदि प्रास्नम सेह आता है कि विद्दुत आवेश क्या है तो separate list को answer देना थोड़ा सा typical हो जाता है क्योंकि आवेश क्या है प्रस्न ये नहीं है क्योंकि आवेश चार्जीज नथिंग क्यों चार्जीज नथिंग क्यों बोल रहा हूं में बिना पदार्थ के आवेश का अस्तित संभाव नहीं है जहां भी आवेश की बात करोगे तो आप अभी कर रहे थे तो हम कहरें कि ग्लास रोड है तो ग्लास रोड कैसी हुई दनावेशित हुई सिल्क है तो सिल्क दनावेशित हुई वस्तु है अपने इलेक्ट्रोन का द किसी वस्तु से इलेक्τικोन निकले तो वह वस्तु कैसी दन आवेषित तरह से आवेष कब आया जब स्थू विना पदार्थ के आवेश का स्थित्व संभाव नहीं है इसका मतलब कहीं ना कहीं आवेश जो है पदार्थ से जुड़ा हुआ है द्रवेमान से जुड़ा हुआ है द्रवेमान नहीं है तो आवेश भी नहीं है इसलिए कि आवेश क्या है तो हमें साथ में किसको लपेटना है कि यह वस्तु दनावेशित है यह वस्तु रेनावेशित है और यह बात समझ में यदि इसका स्वतंत्र अस्तित होता तो हम केवल आवेश की बात करते हैं लेकिन स्वतंत्र तो चारों और क्या उत्पन हो जाएगा चुम्बा के चेत्र उत्पन हो जाएगा जिसको हम क्या कहते हैं चुम्बा के चेत्र भी जुड़ा हुआ है तो अब सारी इसकी गणित्तों समझ में आगे हमारे विद्दुत आवेश क्या इसका अंसर देना है तो हम क्या क्लिक सकते हैं एक लाइन में आवेश पदार्त का एक पूल बहुत कोन है प्रसंता अपना आवेश क्या है विद्दुत आवेश क्या है और इसका जो कंक्लूजन निकला कि बिना पदार्त के तो यह पूसिबल है यह नहीं तो अपने पास जो आंसर निकला फस लाइन में आवेश पदार्त का एक मूल बूत गुण है मूल बूत गुण है यह आम एक बता सकते हैं क्योंकि बिना पदार्त के इसका स्थेत्व संभाव नहीं है तो यह एक बात होगी पिर हम और किसी जोड़ सकते हैं कि देखो एक ऐसा गुण जो किसी पदार्त में विद्दुत छेत्र उत्पन कर दें या तो वह विद्दुत आवेसित है वापन क्या कह सकते हैं कि जिसके कारण विद्दुत एवं चुम्बके छेत्र उत्पन होता है अध्वा आनुभाव किया जाता है तो भी उस्वस्तों को क्या मानेगा हम आवेसित मानेगे या तो इलेक्टिक फिल्ड या मैग्नेटिक फिल्ड इसका तो यहां से हम एक स्टेट्मेंट क्या सकते हैं क्या स्टेट्मेंट दे सकते हैं कि बिना द्रव्यमान के आप लोग अंतरियामी हो वही सब पता है बिना द्रव्यमान के यसर बिना द्रव्यमान के आवेश का पास्तेत्व संभाव नहीं है परंतु यदि इसका वीवर्स पॉइंट बोले हम क्या बिना द्रव्यमान के आवेश का आस्तेत्व संभाव नहीं है तो इस्टेट्मेंट कैसा माना जाएगा गलत द्रव्यमान पदार्थ विद्धुत उदासीन हो सकता है दनावेश ही तो सकता है रिनावेश ही तो सकता है बिना आवेश के भी हो सकता है लेकिन आवेश बिना द्रव्यमान के नहीं हो सकता पदार्थ है तो ही आवेश है अब इसके बाद हम स्टेटी करेंगे आवेशों क अगला क्वेशन है और प्रोपर्टी जो चार्ज में जो हम बात करें इस डिसकुसन से पहले यह अपन एक जो बात कर चुके इस पर एक क्वेशन जो पूछा जाता है कि विद्दुत आवेश से संबंदित कई बार डिसकस हुआ है किसके बारे में पहले समझ लेता है पूश्यन भी सीख लेते हैं जैसे हमने अभी चर्चा के विद्दुत आवेश स्थिर भी हो सकता है विद्दुत आवेश कि गति सील भी हो सकता है इस तिर आवेस यह नहीं हम जब बात कर रहें कि यह वस्तू धनावेसित है यह वस्तू रिनावेसित है कोई वस्तू धनावेसित है या रिनावेसित है चार्ज विजीवल नहीं है कैसे पता लगाते हैं इसके पास कोई दूसरी वस्तू लाते हैं ये उसको या तो आकसित करेगी या प्रतिकसित करेगी वो उसके चारों और एक कुछ दूरी से याकसित कर लेगी तो ये जो फील्ड है ये इसका क्या कहलाता है विद्दु छेत्र कहलाता है जहां तक वो आकसन अत्वा प्रतिकसन का गुण दरसाती है तो ये कौन सी वस्तु तुद्स आती है आवशित वस्तू जब आवेश कैसा है उस पर इस तिर आवेश है ने जिसे कंगे को रगडा dust particles के पास लेगे dust particles attract को के कंगे के चिपक रहे है तो इटमिंस पूचा जाता है कि इस्थिर आवेसblood करता है तो गतिसी लाफेस काश्चिन में थोड़ा सा ध्यान रखना है गतिसी लावेस में एक तो हमें दिया जाए नियत वेग से गतिसी लावेस उसकी स्पीड हमें और एक यह स्पीड जब नहीं दी गई है यानि तुरित आवेस या मंदित आवेस जिसका वेग परिवर्थित हो ऐसे दिये जा सकते हैं तो हमें पूचा जाए कि नियत वेग से गतिसी लावेस उत्पन करता है तो क्या अंसर देंगे हम विद्दुद छेत्र एवं चुम्बके छेत्र एवं चुम्बके छेत्र एवं चुम्बके छेत्र यह अंसर कब दे रहे हम जब प्रस्ण में ये दिया गया है नियत वेग से गतिसील आवएस उत्पन कर सकता है कर सकता हमें विद्दजेत्रें चुंभके चेत्रें दोनों अब बात आए हमें प्रसन दे दिया जाए एक थरित आवेस उत्पन कर सकता है तो ये दोनों गुण घाइव नहीं होगे ये तो रहेंगे विद्दुत, चेत्र, चुम्बके चेत्र, एवं उर्जा विकिरित होती है, उर्जा विकिरित होती है, तो आप देखो अपने पास है, और इन में से जनरली question discuss होता है, कि हमने question discuss कर लिया, कि विद्दुत आवेश में तीन question मनते हैं क्या कोश्चन इस तिर आविश उत्पन कर सकता है त Invari रहने के वलत तो इस की बात कर तो गतिसी लावेस की प्रोपर्टी हैं सारी तो गतिसी लावेस उत्पन कर सकता है तो हम क्या वो लेंगे विद्दुचेत्र चुम्बके चेत्र एवां और जादा निकल रही हो तो अपने बटन बंद कर सकते हैं है बोड़ी में से वी उर्जा निकलती है बटन मंद रखो ठीक है तो विद्दुचेत्र एवां चुम्बके चेत्र के साथ साथ क्या हो रही है और जब यह आइडेंटिफाई है कि नियत वेक से गतिसील है तो हमें सिर्फ क्या लिखना है विद्दुचेत्र चुम्बके चेत है आवेश उर्जा भी उत्पन कर सकता है तो फिर क्वेश्चन कैसे पूछा जाए क्लियर हो गया कि तीन तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं अब आते हैं हमारे पास क्वेश्चन था आवेश के गुण तो यदि हम बोड़ के इसाफ से पढ़ेंगे तो हमारा प्रास्न मनेग कि आवेश के कोई चार गुण लिखिए और कईना कई कॉम्पटिशन में पढ़ेंगे तो प्रतेक प्रोपर्टी में कॉम्पटिशन के अनेक क्वेश्चन चुपे हुए हैं जैसे हम डिसकस साथ साथ कर रहे हैं दोनों चीजें हम आवेश के गुण आवेश के गुण पढ़ रहे हैं और इन गुणों में सबसे फेवरेट गुण जो आपका है सबसे पहले उसी को डिसक्स कर रहे हैं सबसे फेवरेट कौन कौन सा है आपका समान प्रकरती के आवेशों के मादे पर्तिकसन और विपरीद प्रकरती के आवेशों के मादे पर्तिकसन होता है यदि दोनों माइनस हैं समान प्रकरती है दोनों प्लस हैं समान प्रकरती है तो क्या होगा प्रतिकसन एक प्लस है और एक माइनस है तो लिखने के लिए लाइन तो तैयार ये होगी कि समान प्रकर्टी के आवेशूं के मद्ध प्रतिकस्ण तथा विपरीत प्रकर्टी के आवेशूं के मद्ध प्रतिकस्ण होती है समझने के लिए भी ध्यान रख ले देखो समान प्रकर्टि का मलत दो होइस ले रहे हैं प्लस ओर प्लस यहाँ फिर मैंईस और माइनस यह कहलाएं प्लस तो दूसरा क्या है माइनस委 और इनका मतलब क्या है आकर्शन तो यह आपके अच्छे से समझ में आ गया कि समान प्रकर्ती में प्रतिकासन और विप्रीत प्रकर्ती में आकर्शन होता है लिख भी देंगी लेकिन कॉंप्रेशन लाइन में जाएंगे इस में से क्या पूछा जा सकता रिवर्स इस्टिंठ मेंट वह बनते है कि इसी में हम से क्रोषण पूछ लिया ईफिलिया लेक्ट्रॉन दूसरे पहले मैं बोलूगा फिर आप बोलोगे एक इलेक्ट्रों दूसरे इलेक्ट्रों को आकर्सित करता है ऐसा प्रकर्षन पूछ लिया आकर्सित करता है तो नया नया जब लेओंट से 12 में आता है तो उसको यह समझ में आ जाता है कि समान प्रकृति का मतलब प्रतिकर्षण विपरीत प्रकृति का मतलब प्रतिकर्षण और वो आराम से अपने प्रसन का आंसर जो है वो निशित रूप से गलत हो गया और आपका माइनस एक भी चला गया उसका कारण क्या रहा कि प्रसन की लेंग्वेज यह थी क्या एक लेक्ट्रॉन दूसरे लेक्ट्रॉन को आकरसित करता है तो क्या वाली चीज है तो हमें पोसिबिलिटीज की डूमन तो इसका आनसर आएगा हाँ कर सकता है और क्यों कर सकता है न्यूटन का जो गुर्ट्वाकर्षण का नियम है वो कैसा है सार्वत्रिक नियम है इसकी नेचर कैसी है किवल और केवल ऐरेक्शनjes आकरसण है प्रती कर संदिन नहीं होता है किसमें गुर्ट वाकर संद और सार्वत्रिक नियम क्या है विश्वमें प्रतेगे कंद दूसरे कंद को अपनी होर आकर सिक पता है विश्व में प्रतेककण वो च्याए इलेक्टron है च्याए प्रोटोन है च्याए नूटौन इट मिंस च्याए रेनावेशित है च्याए धनावेशित है च्याए उदासीने कोई भी कण अपने आपको आकरसित करता है प्रसन ये उड़ जाता है कि बात है तो हम तो चिपक जाने चीए देरे देरे अना गुर्तवाकर्शन के कान लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है जबकि इलेक्ट्रोंस को छोड़ोगे एक एलेक्ट्रों और एक प्रोट्वन को छोड़ोगे तो चिपक जाएंगे क्या रिजन हुआ कि देखो यहां पे जो गुर्तवाकर्शन बल है जो डिपन करता है वो किस पर डिपन करता है और पर हम छुटी कर रहें तो कंपेरिटीमार आर्थ का मास और वस्तों की तुलना में कैसा है बहुत अधिक है इसलिए ये सभी वस्तों को अपनी और आकरसित करती है तो प्रस कांसेप्ट यह नहीं है कि प्रत्वी सभी वस्तों को अपनी और आकरसित करती है सारत्रिक नियम यह है प्रतेक कंड दूसरे कंड को अपनी और आकरसित करता है प्रत्वी का द्रव्यमान और कंडों के द्रव्यमान के तुर्णा में बह प्रत्वी के सेंटर की और हो जाता है ऐसा लगता है कि प्रत्वी से उठके कैसे आ रहे हैं उपर के तरफ आ रहे हैं तो प्रत्वी तो अपनी और खेचना चाहिए थी ना इसका मतलब यह नहीं लेकिन विवर्सलों क्या है प्रतेक चण को अपनी और आकसित करता है इपस्प्लेनेशन देना है निवंटन के गुर्त्वाकसन के सारथ रिक दियमानों साथ यह यह पारंत्व विद्थ की में इलेक्टोन और प्रोट्ण के इसतर पर गुर्त्वाकसन बलको नगन मान लिया जाता है क्योंकि उसकी तुलना में ये कैसा है बहुत चोटा है जैसे गुर्थ निकालोगे तो जी M1 M2 upon R square विद्धुत वल निकालोगे तो के Q1 Q2 upon R square यहाँ जी कॉंस्टेंट है इसकी वैल्यू क्या है 6.67 गुणा दसकी पावर माइनस का 11 दसकी पावर माइनस लेवन चार्ज पे जाएंगे तो देखो के जो कॉंस्टेंट है नो गुणा दसकी पावर नो उदर माइनस गयारा पॉइंट जीरो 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 गयारा जीरो लगाएंगे जब कोई अंक आएगा और दसकी पावर नो बहुत बड़ी संख्या है तो अब एक मोटा मोटी आइडिया हो गया कि विद्धुत बल हम कहेंगे करता है गुर्त आकासन बलके कारण तो यह गलत नहीं है यह पहला गुण हमने पढ़ा लाइन यह लिखनी है यह तो रिवर्स कोश्चन हमसे पूचा जाए तो हमने आंसर देना है आई बास समझ में दूसरे गुण की बात करते हैं पहला गुण तो हमने पढ़ के लिए समान प्रकरती और विप्रीद प्रकरती के आवेशों के लिए समान प्रकरती में प्रतिकासन और विप्रीद प्रकरती में आकासन होता है दूसरा गुण जो पढ़ रहे हैं हम दूसरा कुर्ण क्याँ पढ़ेंगे बताऊ वई Zumovic संख्शित होता है और fonr익 संख्शित होता है तो जब आपको प्रोपर्टी लिखनी है कि नंबर वढ़ना है एक दो तीन चार चार लिखने हैं जब तो आवे शंद्रक्सित होता है यह गुण लिख सकते हैं लेकिन इसमें से चोटे कोशन भी मिलेंगे और बड़ा कौशन ऐसे मिलेगा है समझाईए और बीच में चोटे-चोटे निकलेंगे जो कि निट में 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 उचए जाएंगे संरक्षित होता है तो तो सबसे पहले संरक्षिण नाम आते ही student के राध दिमाग में आ जाती है कि आवइस को ना तो क्या जा सकता है यह आवेज अंडुक्स्ठ नाक्षन कहलता है तो क्या यह लाइवाइन गलत है क्या गलत नहीं है 100% सही है आवेज को नहीं तो उत्फन किया जा सकता है यह क्लियर है लेकिन अब यहां पर एंस में स्टेटमेंट जो आते हैं उनकी बात करोव तो देखो मैं एक स्टेट्मेंट देता हूं क्या यहां पर स्टेट्मेंट दिया जो अभी आपने बोला वही आवेश कि स्टेट्मेंट ए जो दे रहा हूं आवेश को ने तो उद्पन किया जा सकता है मैं जब तक भूलिगों जब तक आपको नहीं वोलना वही कुछ भी समझना है सिर्फ आपको अनौश समझने के साथ फील भी आनी चाहिए आवेश को ने तो उत्पन किया जा सकता है तथा नहीं नस्ट किया जा सकता है प्रत्वी की बात कर रहे हैं कि पूरे यूनिवर्स की बात कर रहे हैं कि पूरे ब्रह्माट में आवेश को ना तो उत्पन किया जा सकता है यह स्टेटमेंट दे रखा था और यह स्टेटमेंट देвед- रखा है कि ऑश्यों को को आट न अधिस्ति अ कि एया जा सकता है इसको ध्यान से आप समझो पहले आवेशित गणों को उत्पन किया जा सकता है तथा नस्ट भी किया जा सकता है तथा नस्ट भी किया जा सकता है दो स्टेटमेंट दे दिया में तो अब पहला स्टेटमेंट हमारा पड़ा हुआ है अच्छे से आवेश को ने तो उत्पन किया जा सकता है तथा नहीं नस्ट किया जा सकता है तो पहला जो स्टेटमेंट है अंडेट परसंट करेक्ट है इसमें कोई डाउट नहीं है अगया कोई नहीं डाउट है दूसरा कॉशन अच्छे से नहीं पढ़ा है उनको डाउट हो सकता है क्यों स्टेट्मेंट देगो बिल्कुल इसका अपोजिट लग रहा है कि हम यहां आवेस ना लिख के चुपचाप हमने लिख दिया आवेसित कर आवेसित करों को उत्पन किया जा सक लगता है तो कहीं ना कहीं यह ऐसा लगता कि आवेस संद्रक्षन नियम को फेल करने वाला कथन हो गया लेकिन एक्च्छल में यदि हम समझ रहे हैं और इसको फील भी कर रहे हैं यह इसका अपोजिट नहीं है इसी को और ज्यादा से एक्स्प्लेंट कर रहा है क्योंकि इस आवेशित खन उत्मन हुआ तो इसका मतलब आवेशित खन उत्मन हो गया और आवेशित खन नस्ट हो रहा है तो इसका मतलब आवेश भी नस्ट हो रहा है कंड के साथ ही तो है क्योंकि अभी हमने डिसकस कर लिया कि आवेश भी ना कड के संभाव नहीं है आवेशित खन तो को सिल्क से रगड़ते हैं तो काज की चठ रगणने पर काज की चठ धनावेशित ओगी और रेस्म कैसी और तीसरा जो मैंने एक्जामपल दिया कि काच की चड़ को हम रेसम से रगड़ रहे हैं तो काच की चड़ दनावेसित हो रही है और रेसम रिनावेसित हो रही है यह यह भी करक्ट है मज़ा नहीं है सर फिर तो आप हमें कंफ्योज कर दोगे प्रस्न यह नहीं है मज़ा कब आएगा कि हम इसको अच्छे से समझ लेंगे इस स्टेट्मेंट को कि आवेस संदक्सित होता है समझाईए तो इसमें हम यह लाइन लिख रहे हैं कि आवेस को ना तो उत्पन किया जा स सकता नाई नस्ट किया जा सकता सही लिख रहे हैं परंतु इसके साथ एक लाइन और ना लिखना भूले कि किसी भी विल्कित निकाय का कुल आवेस सदय्व संदक्सित रहता है नियत रहता है यहां पर काच और निर्सम के स्टड़ी कर रहे हैं यह एक निकाई है जो बच गया हो वो सराउंडिंग है इसकी स्टड़ी कर रहे हम जब इसका एगजांपल दे रहे तो आपे ले काद से नहीं दे सकते हुए यह क्या हुआ निकाई वा तो मैं कह रहा हुआ कि यह थो ठीक है लेकिन इसके ऐंसर में क्या लिखना ना बोले कि नियत रहता है तो कुल का मतलब इस स्टेट का हंवेश और रिनावेश इनका इनका पोटल constant नियत रहे यह आपने समझ लिया चो फिर confusion नहीं रहेगा इस statement का मतलब है वे संदक्सित होता है उत्पन होने से नस्ट होने से संद्रक्षण का मतलब है कि कुला विस हम परिवर्तित नहीं होगा जी्रों यह बना रहेगा مांज 5 है तो मांज मांच ही बना रहेगा प्लस प्लस ओ भाशो बना रहेगा एंकी बात कर कर रहे कि काज की जडंको अबर उस लोका किता कि जड़ से सब स कीय में शाब में जला गया ऐक एक निकला तो एक के बराबर एक के बराबर और फस्ट में आद बनाभी जैए इस कुल की बात करेंगे तो वापस लेको टोटल क्या रहे है तो इसका मतलब क्या है यह फिर ये सही क्यों है पूरे उनिवर्स में पूरे ब्रमाण में किसी भी सिंगल पार्टिकल का प्रेड़क्शन होना ना या उसका not wanna destroy होना possible नहीं है दुनिया में सारे कंड कैसे बनेंगे भराबर और विपरेद प्रकरती कि कि आवेसित कणों को उत्पन किया जा सकता है इसके उदान भी देंगे बहुत सारी रेडियो एक्टिव अभिक्रियाएं है यूरेनियम है थोरियम है इनसे लगातार एलपा कार्ण वीटा कार्ण गामा कार्ण ऐसे निकलते रहते हैं लेकिन जितना टोटल चार्ड देखोगे कि रेक्शन से पहले कितना वेस है यूरेनियम की भी बात करें कि यूरेनियम क्या होता रहता है विक्टित होता रहता है तो यूरेनियम का आपको देने की कान्फ्यूज करें कि यह यूरेनियम है नाइंटी टू इसका एक्टोमिक नंबर है परमानो करमान का अलब बाण मे इसका एक नमबर कितना है और कितना नुकलेगा अलफा पार्टिकल क्या है इलियम का नाम क्या है अलफा पार्टिकल है तो देखो यहां पर हमारे पास 92 इलेक्ट्रोन थे और यहां भी 90 प्लस 2 कितने हैं किसी भी बोतिक रासाइनिक अत्वा नावे की अभिक्रिया में अभिक्रिया से पहले अभिक्रिया के बाद में कोल आवेस कैसा रहता है इसलिए रहता है जितना पहले था उतना बहुता काच रेशम को रगडेंगे पहले जीरो था कोल आवेस फिर कैसा हो गया जीरो ही रहेगा तो इसलिए हम कह सकते हैं कि देखो पार्टीकल तो उत्पन हो रहा है यूरेनियम से अलपा कंड बन रहा है बीटा कंड तो यहीं तो लिखा हमने कि आवेसित कंडों को उत्पन किया जा सकता है और नाविक से टकराते हैं तो एक एलेक्ट्रों और एक पोजिट्रों दो कन उत्पन हो जाते हैं और इनका नाम इस अभीक्रिया का नाम क्या है यूग मुत्पाद है तो ऐसा लगता है कि यह जो स्टेटमेंट है यह उसका रिवर्स हो गया या वेसित कंडों के लिए लेकिन हों कर रहा है क्या वेसित और उत ठन होते हैं कैसे इसका एक्स्ल ciek आएंशन भाल में आवेसित कंड उत पन होते हैं ग् 2 नाभिक है यह ईक उन skilled haha जिनको हम गामा वोट्रों कह सकते इसको आप एच नू भी कहते हो यह इसकी उर्जा की ही काई है यह उर्जा है वन पॉइंट जीरो टू मेगा इलेक्ट्रोन वोल्ट से ज्यादा है इससे ज्यादा है यह जब पैनेट्रेट होते हैं न्यूक्लियस में तो यहां से दो पार्टिकल्स उत्पन होंगे एक साथ ए एक पार्टिकल क्या होगा पॉजी ट्रॉन इसको कहेंगे इलेक्ट्रोन इसके ड्रवमान के बराबर द्रवमान विपरीत आवेस का कण्ड यह क्या कहलाएगा पॉजी टो ऐसा लगता है कि देखो वही कामा फोट्रोन यह उर्जा की काई थी आवेस यहां पे जीरो था तो बात है कि आवेशित कणों को उत्पन किया जा सकता है निश्चित रूप से किया जा सकता है इस अभिक्रिया का नाम क्या है यूग में उत्पादन है कर लिया भई अब इसके रिवर्स रियक्शन जो इलेक्ट्रोन और प्रोटोन है यह एस थाई होते हैं इलेक्ट्रोन और पोजिट्रोन इलेक्ट्रोन और पोजिट्रोन नहीं वोटाओं इलेक्ट्रोन और पोजिट्रोन यह वापस मर्ज होते हैं आपस में और फिर यह दो गामा फोट्रोन बना लेते हैं यहां पर दो गामा फोट्रोन कहा से हैं पहले तो यह की था आपको या केवल द्रव्मान संदक्षन ऐसा नहीं पूर्जा प्लस द्रव्मान संदक्षित रहता है तो द्रव्मान उर्जा में चाहित होगया गया अवेशित कण नस्ट भी हो गये कि इसलिए मैंने लिखा ये तो इसलिए लिखा कि आवे संग्सित होता है ये इसकी अर्थ को समझा रहा है सही था यह करक्ट क्यों है युगमउठ पादन में अवे सितकनुद्पन हो रहे है इस अभी क्रिया का संदक्सित रहता है तो बात समझ में आगी statement यह भी सही है स्टेटमेंट ये भी सही है लेकिन पहले स्टेटमेंट को समझने के लिए इसकी अंडरस्टेंडिंग और नहीं जरूरी है कि हम अकेले इनकी बात कर सकते हैं कड़ों की निकाए का मतलब टोटल की बात करेंगे जब समझ में आएगा कि टोटल क्या है सब्सक्राइब नियत रहता है दनावेस तता अब किसी भी तरह क्या जरूरी नहीं कैमिकल रेक्सन हो फिजिकल हो सकते है नुक्लियर रेक्षन हो सकते है दुनिया में बैसे भी उदारन होसे बरापड़ा है बगवान आंगे तो राक्सस भी आएंगे, भूत भी आएंगे, दे उताएंगे तो राक्सस भी आएंगे, एक positive energy होगी तो एक negative energy भी होगी और balance करने के लिए हमेशा universe में quark रहेगा तो positive quark रहेगा आप quark, तो down quark भी रहेगा, कोई भी ऐसा नहीं है और जिस दिन ऐसा होने लग जाएगा, उ रहेगा, balance रहेगा, और यदि ऐसा आपने डूंड लिया, research कर दी कि अकिला ही उत्पन हो सकता है, तो ब्रहमांड नस्ट होने की स्थती में आ जाएगा, जिसको हम क्या पढ़ते हैं, प्रले हो जाएगी, प्रले नहीं होने देनी है, तो आवेस संदक्सित होता है, आगी ब यह आवेस संदक्षन से दान्त कहलाता है, लेकिन इसके साथ दूसरा पॉइंट लिखना कभी भी न भूले, कि किसी भी निकाय का कूल आवेस सदाया नियत रहता है, यह पौमला भी लिखना न भूले, कूल आवेस का मूला दनावेस, प्लस रिनावेस मिलकर कैसे रहेंगे constant रहेंगे तो इस तरह ऐसे और फिर इसके उधान हम चाहिए गर्सन विदुत की वाले सारे example दे सकते हैं युग मुतबादन का उधान दे सकते हैं युग मुविलोपन का उधान दे सकते हैं अब इक्रिया जो थी यूरेनियम का उधान भी दे सकते हैं यह अपना प्रस्न क्या complete हुआ क्या वेश संद्रक्सित होता है समझाई इसमें चोटे स्टेटमेंट भी हमने डिसकस किये अब इसमें एक और स्टेटमेंट कि दे को यह जो आमने दूसरा स्टेटमेंट लिखा था कि आवेशित कणों को उत्पन किया जा सकता है तथा नस्ट भी किया जा सकता है सहमत है अब इसके साथ में कि पारंतु कि नैट आवेश परन्तु नेट आवेस नियत रहता है यह जोड़ देंगे अब यह स्टेट्मेंट आवेस संदक्षर का कम्प्लीट एक्स्प्लेनेशन हो गया कि कर तो उत्पन हो सकते हैं नेट आवेस का मलब कुल दान आवेस प्लस कुल रिनावेस मिला के जो नेट आवेस रहेगा उसको उत्पन नहीं क्या जा सकता और उसको नस्ट भी नहीं क्या जा सकता तो नेट चार्ज की बात करते हैं अकेले धनावेस की बात नहीं करनी है और यह था दूसरा गुण और हम तीसरी प्रोपर्टी जो पढ़ेंगे थर्ड प्रोपर्टी अविसकी कि निसकर रुए पढ़ए हैं आहिए कि क्वांटित उता है है प्रवित भुट उता हैißt पहला चैप्टरं बहुत इंपटरेंट है सुम् सुन के अपने रटाा जाता है नियुक्र तो है आवेज क्वांटित योता है पास एक्वेह यिदा है दुनिया में बहुत सारी चीजें क्वांटित होती है बहुत कहता है को निये सब्सक्राइब उर्जा के लिए इसका पेकेट के रूप में होता है कि काईयों के निकलोता आवे सी क्वांटित है बारतिय मुद्रा भी क्वांटित है जो कागज उसने बना दिया पिंग कलर का उसका डिसाइड कर दिया कि ये टूथाउजंट का है ग्रीन कलर का जो बना दिया कि ये 500 का है ऐसे डिसाइड कर रखेक नहीं को मिनिममम डिसाइड़ वैलू फि जिनके आदान परदान के लिए निश्चित नियूंतम मान निर्दारित होता है क्वांटित रास्यां कहलाती है मैंने आवे इसकी बात नहीं किये वैं किसकी बात किये क्वांटित सब्दकार्द समझा रहा हूं वापस सुन लो अच्छे से विना बोले सब कॉंसियस जिनके आदान परदान का निश्चित नियूंतम मान निर्दारित होता है क्वांटित रास्यां कहलाती है फिर दूसरा सब्दाएगा क्वांटम मान आदान परदान का निश्चित नियूंतम निर्दारित मान क्वांटम मान कहलाता है सब के लिए बोल दिया वहिए अब प् करनी एंग है किसी भी वस्तों पर कुल आवेस सदैव इलेक्ट्रों के आवेस के पून गुनज के पराबर होता है कि आवेस कौशन पर क्या स्टेटमेंट लिखेंगे किसी और वी वस्तों पर गुण आवेस कि सदेव कि अब सुनेंगे भाई बोलेंगे नहीं में बाहर के बच्चों को पता पढ़ जाएगा वाई सेल के बच्चे बहुत होशार है और तुम्हारे अब कई बच्चे क्या कर रहे हैं लगाए जा रहा है रटा आवेश क्वांटित होता है किसी भी वस्तू पर कुल आवेश अदेव इलेक्ट्रोन के पूर आवेश कोड़स के बराबर होता है इसके रटा नहीं लगाने जो बात है वही बोलेंगे ना रटा लगा ही बात पार नहीं जाएगी आपको फिलिंग आगी कि क्वांटित क्या है वही वस्तू पर आवेश कै संधार को के बराबर होता है अजयार के वराबर रेंड तो गिनती एक दो तीन च्यार पांच अजय माघ्ट्रों की तरीका है का कि अ हो इस पंदा करने का नहीं है ना तो किसी भी वस्तूपर आवेश आया है तो वह इलेक्ट्रों की वजह से आाया है या तो उतने इलेक्ट्रोन बढ़ गए या इलेक्ट्रोन निकल गए तो वस्तूपर कुल आवेस कितना हुआ किसी भी वस्तूपर कितने इलेक्ट्रोन निकले माल लेते हैं एक इलेक्ट्रोन का आवेस हम ही से निकलते हैं और प्लस या माइनस हो सकता है कि इलेक्ट्रोन निक चुटन एक इन चुम्हें बात लिखिए किसी वस्तू पर कुलवेश सदय एलेक्ट्रोन के ओवेश को अब्सके पूर्णगोरस, वरबर क्योंकि एक दो तीन चार पूर्णगोरस, पूर्णंक, पूर्णंक हुता है, यह कैसा है, पूर्णंक, इसलिए तो हम तो यह जो यह त हम इसको पढ़ होगा किसी वश्टू पर संभावित कितना है तो संभावित कितना हो सकता है बता है ना यह क्लेक्ट्रों जा सकता जा सकते हैं तीन जा सकते साय नहीं जा सकता चूधा नहीं जा सकता है तो हम क्या करें कि एन क्या इलेक्ट्रॉन की संक्या देखो क्यों वटाई यह पूर्णा अंकांसर आए तो संभावित आवेस है नहीं तो नहीं हो सकता अपने को चार ओप्शन दे दिए इवान पॉंट सिक्स इंटू 10 की पावर माइनस 18 आवेस होता है नही Pmi से दिवाइड करके देख लेंगे यदि आंसर पूरण आंक में आ रहा है तो इट मिन सम्भावित है आंसर पूर्ण आंक में नहीं आ रहा है तो संभावित नहीं अइ तो वही बारती मुद्रा फिर देख लूँ यह अपने पास एक नोट है 100 रुपीज का मेरे पास नोट है हम उसके दो पीस कर दें के लिए आदे में तू मजे कर आदे में तू मजे कर तो क्या होगा जीरो जाएगा चलेगा नहीं मार्केट में क्योंकि उसकी वैल्यू क्या हो तुकडों में तोड़ो चाहे 5 में सभी में बरावर टेस्ट आएगा तो यहां कोई निश्चित नियुनतम मान टेस्ट का निरदारित नहीं है तो टेस्ट को वैल्यू जीरो जाएगी खतम हो यह कैसा है इसके मात्रक की बात करें तो इसका पूबलर मात्रक जो भात को है इना त्कलिक, सिर्मान है दूर है समय है दारा है तो उन में कहीं भी आवेस का नाम नहीं है है इक चैनल में क्यों बराबर इंटुphin होता है यह होता है एंटु सेकंड होता है वन एंप्योंट नंते हम हम एंटुम का मतलब क्या है ौन खौlere में एक की सी थार में प्रती सेकंड एक एम्पेर धारा प्रवाइट हो रही है तो हम क्या मानेंगे एक पूलाम हावेश प्रवाइट हो रहा है लेकिन प्रसन ये पूछ लिया कि कितने इलेक्ट्रोन प्रवाइट हो रहे हैं कितने इलेक्ट्रोन प्रवाइट हो रहे हैं ये पूछ लिया एक तार कि संक्या को प्रवाइट होना होगा तो वही बात एन वराबर क्यू बटाई क्यू का मतलब वन कूलम एक का मतलब 1.6 इंटो 10 के पावर माइनस 19 सोल करेंगे यह आएगा 6.25 इंटो 10 के पावर 18 कि इनठों 30 सेकंड का फ्लोडर को रहा है तो इन्स मैं ईलर में प्रती सेकंड इसन क्या कितनी है और कि अतनी मुझे लेक्ट ऑुरा को तो C तो एक मात रखता हो था इसका कूलाम जो ऐसा ही सिस्टम में हैं सी जी एस में तो सी जी एस में कि आप एस यू लिखते हैं इलेक्ट्रिस्टेटिक यूनिट उप चार्ज इस्टेट कूलाम भी लिखते हैं कि इस्टेट कूलाम भी लिख सकते हो और इसको कहीं कूलाम को और इसको चेंज करना पड़े एक कूलाम यह किसमें लिख रहे हैं हम सीजी एस में एक कूलाम में कितने होते हैं कि इसको चेंज करेंगे इसके अलाव एक यूनिट और होती है क्या होती है इसका मतलब दस कूलाम है और यदि एस यू में देंगे तीन गुणा दस की पावर दस एस यो जाएगा तीन गुणा दस की पावर नो है ना यह दस कूलाम बड़ी यूनिट है और इसमें एक यूनिट और पड़ते हैं यह पड़ते हैं इस पहरादे में क्या का सवात है largest unit of charge largest of unit charge क्यों है एक फैरादे में 4500 कूलाम आविस होता है तो द्यान रखेंगे जो ईस्व है इसको इस्व स्टेट कूलाम या एक नाम हो रहा है इसका Franklin भी है और इसकी विश्यस्ता क्या है smallest unit of charge सबसे छोटी unit है फैरादे क्या है सबसे तो आज अपने discuss किया इस्थिर वैद्युत की क्या है जहां इस्थिर आवेशों का अध्यन किया जाता है और फिर हमने अध्यन क्या विद्धुत आवेश क्या है विद्धुत आवेश के गुण क्या है आवेश के गुणों में हमने तीन ही property डिसकस किये जो main property थी समान प्र होता है इसके अलावा आवेस एक अदिस्रासी है योगात्मक है डारेक्शन की जर्थ नहीं पड़ती सिग्मा क्यों एड कर लेता है इसके अलावा इन्वेरियंट है गतिसील इलेक्ट्रोन हो किसी भी वेग से आवेस लिखोगे 1.6 19 की पावर माइनस 19 इस तीर इलेक्ट्रोन इसलिए होता ह्विद्रब्क ट करते हैं या कितने एलेक्ट्रोन की विवरती हुई है या कितने इलेक्ट्रोनों की कमी हुई है आया मजा नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं थांक यू सो मुच झाल झाल